नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आज के करंट अफेयर्स की इस वीडियो में। दोस्तों कल मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछे थे उनके आंसर देख लेते हैं। देखो सबसे पहले क्वेश्चन था कि कौन से विटामिन की कमी से खून का जो स्राव होता है वो बंद नहीं होता है, तो वो हो जाएगा विटामिन के। ठीक है, उसके बाद में है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 14 सितंबर को मनाया जाता है, सभी को पता होगा। उसके बाद में एक प्रश्न है कि उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है, इसको बहुत कम लोग आंसर कर पाए हैं, जिसने भी सही आंसर किया है उनकी तैयारी यानी कि अच्छी चल रही है। हिमाद्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व में माउंटेन, अ, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला का नाम क्या है, जिसने भी इसका राइट आंसर दिया है उनके लिए क्लैप करेंगे। इनका नाम है जुनको तबाई और वो जापान की रहने वाली है, इसको भी आप लोग याद कर लो। नाम एक बार फिर से बता देता हूँ, जुनको तबाई उसका नाम हो जाएगा। पीलिया किस अंग का, अ, किस अंग का रोग है, ये एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में बार-बार पूछा जा रहा है। तो जो ये पीलिया है ये लीवर का रोग, ली-, इसमें लीवर खराब हो जाता है, लीवर में दिक्कत आ जाती है। अब देखो जल्दी से आज जो क्वेश्चन पूछ रहा हूं उनका भी आंसर दे देना। इसी तरीके से तैयारी करते रहोगे तो एग्जाम निकलना 100% श्योर है। पहला क्वेश्चन है कि किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। ठीक है, किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? ठीक है, उसके बाद में अगला क्वेश्चन है अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी और गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दे देंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं UNACADEMY पर भी पढ़ाता हूँ। गूगल प्ले स्टोर से UNACADEMY का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आप मुझे सौरभ गुप्ता नाम से सर्च कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी UNACADEMY प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके भी आप मुझे डायरेक्ट फॉलो करके मैथ्स की तैयारी वहां पर कर सकते हैं। अब देखो रिसेंट में एक ऐसा ट्रेंड देखा गया है कि रिसेंट में जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उनमें दिवस वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि विश्व शौचालय दिवस 2018 किस दिन मनाया जाता है? तो इसको सेलिब्रेट किया जाता है 19 नवंबर को। फिर से देख लेना, 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस 2018 सेलिब्रेट किया गया है। तो आगे इसका पहले फोटो देख लो, फोटो देखने से चीजें लंबे समय तक याद रहती हैं, इसको आप फोटो देख लो। ठीक है, यहाँ पर लिखा है 19 नवंबर वर्ल्ड टॉयलेट डे। जब इसका आप लोग प्रिंट आउट निकलवाओगे PDF का, तो उसमें इस तरीके से बना लिया करो कुछ ना कुछ साइंस, सो that आपको लंबे समय तक याद रह सके। अब 2018 के लिए इसका जो विषय है, सब्जेक्ट, वो है व्हेन नेचर कॉल्स। ठीक है, इसमें 2030 तक एक लक्ष्य रखा गया है जिसके तहत स्वच्छ और स्वच्छता और पानी की उपलब्धता और टिकाऊ प्रबंधन पर यहाँ पर बात करी जाएगी।
इसके अलावा अभी देखो रिसेंट में कौन-कौन से दिवस निकल चुके हैं उनको भी रिवीजन कर लेते हैं। जैसे 16 नवंबर को अभी आपका था अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस, 14 नवंबर को आपको था विश्व मधुमेह दिवस, 10 नवंबर को आपको था शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस, अगला था 5 नवंबर को था राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस और 31 अक्टूबर को था राष्ट्रीय एकता दिवस। इतने सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों कल मेरे पास में बहुत सारे मैसेज आए हैं बच्चों के कि अभी जो रिसेंट में जो भी एग्जाम हो रहा है हर एग्जाम में इन वीडियो से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। This is my open challenge कि मेरा PDF पहले से अवेलेबल है मेरी वेबसाइट पे। 4-5 महीने का जो भी करंट अफेयर्स का मैंने PDF बनाया है उससे बाहर आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं जाएगा, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। बस आप लोगों को पढ़ने की देरी है। अगला क्वेश्चन है 281 एंड बियॉन्ड किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी की एक आत्मकथा है जिसे अभी लॉन्च किया गया है? देखो ये ऑटोबायोग्राफी अभी लॉन्च करी गई है, ये किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वीवीएस लक्ष्मण। वीवीएस लक्ष्मण ने इसको लॉन्च किया है। इसका एक बार फोटो देख लोगे तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो ऐसे वीरेन, इस वीवीएस लक्ष्मण का फोटो लगा है, नीचे लिखा है 281 एंड बियॉन्ड। देखने से बहुत फर्क पड़ता है, मैं बार-बार आपसे बोलूंगा, फोटो कभी-कभी एग्जाम में याद आ जाती है कि इस तरीके से ऊपर लिखा है वीवीएस लक्ष्मण। ठीक है, आगे चलते हैं। इसके अलावा देखो अगर एक चीज समझना, अगर किसी क्रिकेटर की ऑटोबायोग्राफी लॉन्च हुई है तो वो इंपॉर्टेंट हो गई। साथ ही साथ में रिसेंट में अगर किसी, अ, सॉरी, किसी क्रिकेटर की पहले से अगर लॉन्च है तो वो वाली बुक्स इंपॉर्टेंट होंगी। जैसे सौरव गांगुली की जो ऑटोबायोग्राफी था उसका नाम इंपॉर्टेंट है, a century is not enough, ये क्वेश्चन ये हो सकता है। संजय मांजरेकर की जो ऑटोबायोग्राफी उसका नाम है इनपरफेक्ट। इसके अलावा मारिया शारापोवा ने 2017 में अपनी ऑटोबायोग्राफी एक बुक लॉन्च करी थी unstoppable my life so far. इसके अलावा अभी हाल ही में तरुण सागर जी का निधन हो गया था, इनकी बुक थी कड़वे वचन। ठीक है, इसके अलावा रघुराम राजन जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं, उनकी एक बुक थी I do what I do, ये इनकी बुक है। तो ये सारी चीजें आपको भी याद रखनी पड़ेंगी। आगे चलते हैं दोस्तों, एक भी क्वेश्चन बचेगा नहीं, आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लेना, बस Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, वहां पर मैं आपको PDF देता रहता हूं। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय मूल के अमेरिकी जिनका नाम है थॉमस कुरियन को किस पद पर नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गूगल क्लाउड के सीईओ। गूगल क्लाउड के सीईओ बनाए गए हैं थॉमस कुरियन। इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि ये भारतीय मूल के रहने वाले हैं और जितनी भी भारतीय मूल के रहने वाले लोग विदेशी कंपनियों में सीईओ बने हैं वो सभी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत फेवरेट टॉपिक हो गया है। ये इनका फोटो है थॉमस कुरियन का।
इसके अलावा देखो और क्या चीज़ आपको याद होनी चाहिए, ये मैं आपको पूरी लिस्ट प्रोवाइड करा रहा हूँ कि विश्व में प्रमुख पदों पर भारतीय मूल के कौन-कौन से लोग हैं। जैसे गूगल के सीईओ का नाम है सुंदर पिचाई, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ का नाम है सत्या नडेला, एडोब के सीईओ का नाम है शांतनु नारायण और कॉग्निजेंट के सीईओ का नाम है फ्रांसिस्को डिसूजा। ये सभी भारत के रहने वाले हैं लेकिन विदेशी कंपनियों के सीईओ हैं। साथ ही साथ में आगे चलोगे, नोकिया के सीईओ का नाम है राजीव सूरी। इसके अलावा ग्लोबल फाउंड्रीज के सीईओ का नाम है संजय कुमार झा। पेप्सिको के सीईओ ये अभी चेंज हो गई, इंदिरा नूई इस समय नहीं है, अभी टेम्परेरी तौर पर है, अभी ये चेंज हो चुके हैं। मास्टर कार्ड के सीईओ का नाम है अजय बग्गा। ये आपको सभी याद होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, ग्रोथ इंडिया नाम की एक दूरबीन ने हाल ही में अपना पहला वैज्ञानिक परीक्षण पूरा किया है। यह दूरबीन कहां पर स्थित है? तो यह दूरबीन स्थित है लद्दाख रीजन में। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए ये ग्रोथ इंडिया नाम से ये चीज क्या है जो कि न्यूज में थी, तो आंसर टिक करोगे ये एक दूरबीन है। ठीक है, कहां पर की गई है? लद्दाख में इसको लॉन्च किया गया है, लद्दाख में ये स्थित है। आगे चलते हैं, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की अंतरिक्ष से ली गई तस्वीरें किस कंपनी ने जारी करी हैं? तो इसका राइट आंसर नासा नहीं होगा, इसरो भी नहीं होगा, इसका राइट आंसर है स्काई लैब। बहुत लोगों ने इसका नाम पहली बार सुना होगा। हर क्वेश्चन का आंसर नासा नहीं होता है, पहले ये समझो। स्काई लैब ने एक फोटो जारी करी है जिसमें उसने अंतरिक्ष से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की फोटो ली है। देखो ये सैटेलाइट से ली गई इमेज है। यहाँ पर ये आपको देखो रेड ये दिख रहा होगा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। ठीक है, स्काई लैब कंपनी कौन है? देखो मैं आपको याद दिलाता हूँ, 2017 में अगर किसी को याद हो, इसरो ने एक साथ 104 सैटेलाइट लॉन्च किए थे, जो कि बहुत उस समय न्यूज बना था। ठीक है, एक कीर्तिमान बनाया था कि एक साथ 104 सैटेलाइट लॉन्च किए हैं। इसमें 88 जो डेव सैटेलाइट्स थे वो स्काई लैब कंपनी के ही थे। ठीक है, वो वही कंपनी है। इसके अलावा देखो ये जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है ये दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है, भारत वालों ने बनाई है, बहुत प्राउड की बात है, प्राउड फील होना चाहिए। नंबर दो की अगर बात करी जाए तो चाइना में स्प्रिंग टेम्पल जो कि सबसे नंबर टू पर आता है। आगे चलते हैं, एक व्यापार मेला लगाया गया है, किस चीज का? सी आई आई एग्रोटेक 2018 कृषि प्रौद्योगिकी और व्यापार मेला कहां पर आयोजित किया गया, किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। देखो पंजाब के चंडीगढ़ में ये आपका अब एक बार इसका फोटो भी अच्छे से देख लो तो लंबे समय तक याद हो जाएगा। देखो यहाँ पर ये रहा इसका फोटो, ठीक है, एक बार अच्छे से देख लो। एग्रोटेक, तो इसका मतलब भी समझ लो। एग्रोटेक देखो बोल के देख लिया करो। एग्रो का मतलब होता है एग्रीकल्चरल और टेक का मतलब होता है टेक्नोलॉजी, यानी कि टेक्नोलॉजी का एग्रीकल्चर में कितनी तरीके से यूज हो सकता है, अच्छे तरीके से एग्रीकल्चर को टेक्नोलॉजी के थ्रू कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, इन सब चीजों पर यहाँ पर डिस्कशन किया जाएगा। तो यहाँ पर देखो लिखा भी है 1 से 4 दिसंबर 2018 चंडीगढ़ में किया जाएगा, ठीक है, 1 तारीख से 4 तारीख तक किया जाएगा। इसका 2018 का जो सब्जेक्ट है वो है कृषि में प्रौद्योगिकी, किसान की आय में वृद्धि, ठीक है, यानी कि टेक्नोलॉजी का यूज करके किसी फार्मर की इनकम को कैसे बढ़ाया जाएगा, उन सब चीजों पर यहाँ पर डिस्कशन होगा। इसका उद्घाटन कौन करेगा ये भी पूछा जाता है। इसका उद्घाटन करेंगे रामनाथ कोविंद जी। इसके अलावा इसको आयोजित किसने किया है, वो किया है भारतीय औद्योगिक परिसंघ यानी कि CII ने। CII का इंग्लिश में नाम क्या है ये कमेंट करके आप लोग जरूर बताना। अगला प्रश्न है, 6 दिवसीय श्री रेणुकाजी मेला भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये जो रेणुकाजी मेला है इसको हिमाचल प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया गया है। फिर से देख लेना, हिमाचल प्रदेश में रेणुकाजी मेला शुरू किया गया है। ये जो रेणुकाजी मेला है इसका फोटो आप लोग देख लो, ठीक है, किस लिए मनाया जाता है ये समझना जरूरी है। तो ये भगवान परशुराम और उनकी माँ भगवती रेणुका जी की को समर्पित एक धार्मिक सभा होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखो ये जो महोत्सव है ये जम्मू कोटी गांव के प्राचीन मंदिर से भगवान परशुराम की पालकी से के रेणुका झील के किनारे पर आगमन के साथ शुरू होता है। ये पालकी आप देख रहे होगे, ये वही पालकी है जिसकी बात की गई है। आगे चलते हैं, world day of resemblance, remembrance for the road, road traffic victim, जिसको बोलते हैं WDOR 2018, किस दिन मनाया जाता है? तो ये 18 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है WDOR। फिर से देख लेना, WDOR 18 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसका फोटो देख लेंगे, वर्ल्ड डे ऑफ रिमेम्बरेंस यहाँ पर होगा, रोड हैव स्टोरीज। इस 2018 का जो इसका, अ, टैगलाइन कह सकते हो वो है रोड हैव स्टोरीज, और इसको हर वर्ष नवंबर के र-, तीसरे रविवार को मनाया जाता है। तो इस बार कब मनाया गया है? 18 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया है। इसको, अ, 1993 में रोड पीस द्वारा शुरू किया गया था।
अगला प्रश्न है, विश्व सीमा शुल्क संगठन की क्षेत्रीय बैठक कहां पर आयोजित हुई है? तो इसको जयपुर राजस्थान में ऑर्गेनाइज किया गया है। फिर से समझ लेना, विश्व सीमा शुल्क संगठन की क्षेत्रीय बैठक कहां पर आयोजित हुई है? ये हुई है जयपुर के राजस्थान में। ऑप्शन सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें एशिया के 33 सदस्य देशों ने भाग लिया है और इसमें बात क्या की जाएगी, नाम ही इसका बता रहा है कि सीमा शुल्क में क्षमता निर्माण और सुधार के लिए आवश्यक कदम कैसे उठाए जाएं, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया जाएगा। साथ ही साथ में विश्व सीमा शुल्क संगठन के बारे में कुछ समझ लेते हैं। जैसे इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। इसके महासचिव का नाम है के मिकुरिया और 26 जनवरी को अंतरराष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, 24वें कोलकाता अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में द थर्ड वाइफ को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। यह किस देश की फिल्म है? ये जो मूवी है द थर्ड वाइफ, ये वियतनाम देश की मूवी है। कौन से देश की है? वियतनाम देश की। तो इसका ए आंसर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों पिछले पाँच महीनों के करंट अफेयर्स के पूरे महीने के PDF में बना चुका हूँ, जिन जो जिसके लिंक मैं आपको Telegram Channel पर शेयर करूंगा। Telegram Channel ज्वाइन कैसे करना है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट जो PDF है वो मैं वहीं पर शेयर करता हूँ। सो बने रहिए हमारे साथ में। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करना ना भूलें।